अगर आप चार धाम यात्रा उत्तराखंड में आना चाहते हैं और आपका ऑनलाइन ई-पास नहीं बना है तो कैसे आप अपना ई-पास यहाँ पहुंचकर बनवा सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी दूंगा मैं आज इस वीडियो में आपको। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक, शेयर, चैनल पर नए आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा कि कहां से Rishikesh में पहुंचकर आप अपना यात्रा registration करा सकते हैं और चार धाम यात्रा कर सकते हैं। दोस्तों, Rishikesh का आईएसबीटी बस स्टैंड जो है, जो कि Rishikesh का मेन बस स्टैंड है, वहाँ ये यात्रा पंजीकरण सेंटर खुला हुआ है। यहाँ से आप जो है निःशुल्क यात्रा पंजीकरण अपना करा सकते हैं और इसके लिए आपको अपना आधार कार्ड साथ में लेके आना होगा। अपने साथ में एक फ़ोटो भी साथ में रखिएगा और यहाँ से आप जो है बगैर किसी भी पैसे खर्च किए हुए आप यहाँ ई-पास बनवा सकते हैं। ये Rishikesh में offline registration center है आईएसबीटी बस स्टैंड के ऊपर, जहाँ से यात्रियों के offline ई-पास बनाए जा रहे हैं। और आप देख सकते हैं यात्री जो है यहाँ काफ़ी संख्या में पहुँच रहे हैं दर्शन बाबा के धामों में करने के लिए और यहाँ से इन लोगों को ई-पास दिए जाएंगे, यात्रा पंजीकरण इनका करके आगे यात्रा में भेजा जाएगा। तो ये लोकेशन आप देख सकते हैं, ये सामने वेटिंग हॉल है और ये सामने बस स्टैंड पूरा बसें लगी हुई है। यहाँ से आपको चार धाम के लिए बसें भी मिल जाती हैं, गंगोत्री यमुनोत्री के लिए और केदारनाथ और बद्रीनाथ के लिए आपको यहाँ से बसें भी मिल जाती हैं। और ये मेन बस स्टैंड है Rishikesh का, यहीं से आपको चार धाम की बसें मिलेंगी और यहीं बस स्टैंड के अंदर ये registration काउंटर खुला हुआ है और इसके साथ में ही जो है यहाँ इंक्वायरी सेंटर भी है। इंक्वायरी सेंटर से आप यहाँ कोई भी जानकारी ले सकते हैं चार धाम रिलेटेड और अपनी यात्रा जो है यहाँ से आगे कर सकते हैं। हालांकि यहाँ थोड़ा सा वेटिंग टाइम मिल रहा है, यात्रियों को कुछ समय का इंतज़ार करना पड़ता है तब उनको यात्रा पास मिल रहे हैं, क्योंकि भीड़ को नियंत्रण करने के लिए ये व्यवस्था यहाँ पर की गई है। और इस तरीके से जो है यहाँ से आप अपना registration करा के यात्रा शुरू कीजिएगा। जिनका भी ऑनलाइन यात्रा registration नहीं हुआ है तो उन सभी भक्तों का यहाँ से यात्रा registration हो सकता है। और यात्रा registration कराने के बाद यहाँ से आप चाहें तो बस से यात्रा कीजिए, यहीं बस स्टैंड से आपको बस मिल जाएगी। और अगर आप टैक्सी से यात्रा करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको जो है टैक्सी भी मिल जाती है। तो कैसा लगा आज का ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव, जय श्री केदार।